Hello friends, welcome to my channel. I am Akanksha Greri. आज मैं आपको जीएस दृष्टि के समान भूगोल के नेक्स्ट पार्ट पढ़ाने जा रही हूँ और भी इसके कई पार्ट्स आएंगे। इसकी खास बात यह है कि इसमें चित्रात्मक प्रस्तुति की गई है, मींस सभी टॉपिक को बहुत ही अच्छे से चित्र के माध्यम से और रे डायग्राम के माध्यम से कवर किया गया है। देखिए, अगर आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप इस सीरीज को अवश्य देखकर जाएँ, आपको इससे निश्चय लाभ मिलेगा। देखिए, जिन लोगों ने पहले से ज्योग्राफी पढ़ रखी है वो इस सीरीज को रिवीजन के तौर पर ले सकते हैं, बट जिन लोगों ने बिल्कुल भी नहीं पढ़ी है वो भी ये सीरीज देख सकते हैं, क्योंकि मैंने बहुत ही बेसिक से और बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करके सारे टॉपिक को कवर किया है। देखिए, मेरा टारगेट यही है कि आप कम पढ़िए लेकिन सॉलिड पढ़िए, जितना पढ़िए आपको वो सब कुछ याद रहे। इसीलिए मैं आपको ये भी बोल रही हूँ, आप अगर लेक्चर देख रहे हैं तो लेक्चर के साथ आप रिवीजन भी करते रहिए। रिवाइज रिवीजन करना बहुत जरूरी है, रिवीजन के द्वारा ही आपका सिलेक्शन होगा। और हाँ, अगर आप ज्योग्राफी जितना मैंने पढ़ाया है उतना आप पढ़ लेते हैं ना, तो आपके जितने भी क्वेश्चन ज्योग्राफी से बनने वाले होंगे, गारंटी लेती हूँ कि इससे कहीं भी बाहर क्वेश्चन नहीं जाएंगे, इससे कहीं भी बाहर आपके क्वेश्चन नहीं जाएंगे। आप सिर्फ मेरी सीरीज फॉलो कर लीजिए और घटनाचक्र पूर्वावलोकन देख लीजिए। अगर आप PCS, PCS के एग्जाम देने जा रहे हैं और RO ARO का एग्जाम दे रहे, जा रहे हैं और एपीएस के एग्जाम देने जा रहे हैं, तो आप ये सीरीज आपके लिए बहुत बेनिफिट होने वाली है। देखिए, आइए देखते हैं कि हम लोगों ने अभी तक क्या-क्या पढ़ा है। देखिए, हम हमने स्टार्ट किया था भारत का भूगोल, इंडियन ज्योग्राफी हम लोगों ने स्टार्ट किया था, जिसमें हमने पढ़ा था भारत का सामान्य परिचय, भौतिक विभाजन, राजनीतिक एवं प्रशासनिक विभाजन, भारत की प्रजाति और जनजाति, भारत की विभिन्न भाषाओं का समूह, अपवाह तंत्र, नदियों के किनारे स्थित प्रमुख नगर, जलप्रपात, झीलें, जलवायु, प्राकृतिक आपदाएं, मृदा। देखिए, आज मेरा इंडियन ज्योग्राफी में लास्ट लेक्चर होगा, प्राकृतिक वनस्पति। इसके बाद से मेरा सारा इंडियन ज्योग्राफी यानी भारत का भूगोल के सारे चैप्टर कंप्लीट हो जाएंगे। देखिए, ये सीरीज अगर आप देख रहे हैं ना, तो आप मल्टीपल, मल्टीपल आप देखिए और रिवीजन करिए, मल्टीपल आप रिवीजन करिए, एक दो बार बस वीडियो देखिए और मल्टीपल आप रिवीजन करिए, क्योंकि रिवीजन ही आपका सिलेक्शन करवाएगा। और हाँ, जो भी छोटे टॉपिक बचेंगे वो मैं आपको मिसलेनियस टॉपिक जब कवर करूंगी तब मैं आपको उसमें कवर करवा दूंगी। लेकिन आज से ये, ये भारत का भूगोल लास्ट लेक्चर है। ओके, आइए स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर। आज का टॉपिक है हमारा प्राकृतिक वनस्पति। देखिए, इससे क्वेश्चन एक से दो नंबर के बनते हैं। आपसे ये पूछ लिया जाएगा उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन कहाँ पाए जाते हैं, या आपसे ये पूछ लिया जाएगा उष्णकटिबंधीय कटीले वन कहाँ पाए जाते हैं। ऐसे क्वेश्चन आप देखने के लिए मिलते हैं आपके एग्जाम में। देखिए, जब आप previous year question paper solve कर रहे होते हैं तब आपको इस टॉपिक से क्वेश्चन मिले होंगे। तो देखिए, ये टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कहने का मतलब है कि आपको एक एक नंबर के लिए फाइट करना है, क्योंकि आपको जो सिलेक्शन होता है ना, कभी आधे नंबर से रुक जाता है, कभी एक नंबर से रुक जाता है। तो आप ये मत सोचिए कि ये टॉपिक में केवल एक या दो नंबर के आएगा, तो एक या दो नंबर ही आपका सिलेक्शन करवाएगा। आप देखिए, इसी से ही आपका सिलेक्शन होगा। आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, प्राकृतिक वनस्पति, आपको नाम से ही पता चल पा रहा होगा कि जो ये वनस्पति उगी हुई है ये टोटली प्राकृतिक कारक से ही उगी हुई है। इसमें कोई भी मानव का रोल नहीं है, कोई भी इसमें मानव की सहायता नहीं है। तो और ये कैसी उगती है, जैसे मान लीजिए आप जब पहाड़ों पर गए होंगे हिली रीजन में, तो वहाँ के आप पेड़ देखे होंगे बहुत ऊंची होती हैं, ठीक है। और अगर आप गए होंगे राजस्थान में तो वहाँ आप देखे होंगे कि वहाँ पे कटीले कटीले वन पाए जाते हैं, कटीले हैं क्योंकि जो पत्तियाँ होती हैं वो आ, कांटे में अपने आप को चेंज कर लेती है। तो कहने का मतलब ये है कि वो प्राकृतिक पर्यावरण के अनुसार अपने आप को ढाल लेते हैं। देखिए, आप सोचिए, जब ये वन है, वन है, वन है यानी कि पेड़ पौधे हैं, ये जहाँ जैसी सिचुएशन होती है वो अपने आप को वैसे ढाल लेते हैं। तो आप भी अब वैसे बनिए, कहने का मतलब आप भी वैसे बनिए, जहाँ का जो सिचुएशन है, अगर आप एग्जाम देने जा रहे हैं वहाँ पे एग्जाम हॉल का आपको प्रेशर नहीं होना चाहिए, आप उस पर एकदम से उस पर आप आदी हो जाइए, आप उसी का रूप ले लीजिए कि नहीं, आप सोचिए कि आप बस अपने आप से फियर हटा लीजिए कि आप ये सोचिए कि मैं अपना रूम ही है, क्योंकि आप देखते होंगे कि एग्जाम हॉल में है कि वो एक रूम ही होता है, आपको बस यही सोचना होता है। और कुछ लोगों को एग्जाम प्रेशर का इतना प्रभाव पड़ता है कि उनके आते हुए क्वेश्चन पाँच से छः क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। आप भी जानते होंगे, हो सकता है जो आप वीडियो देख रहे हैं उनसे भी यही हुआ होगा। तो जो एग्जाम का जो प्रेशर है ना, वो हमें हैंडल करना आना चाहिए। तो आप सोचिए हर सिचुएशन के अकॉर्डिंग अपने आप को मजबूत कर लीजिए, ढाल लीजिए। आप देखिए हमें कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, हम अगर यही चाहें तो अपने आसपास की चीज़ों से बहुत कुछ सीख सकते हैं। कि देखिए जैसे पेड़ होते हैं, ये अगर पेड़ वहाँ पे आएंगे, कहाँ पे आएंगे, नॉर्थ इंडियन में, नॉर्थ प्लेन में, तो ये पर्णपाती वन होते हैं कि ये, ये भी जब जब मॉइस्चर में ह्यूमिडिटी की कमी होती है तो ये अपनी सारी पत्तियाँ गिरा देती हैं उसी के अकॉर्डिंग। तो देखिए ये भी चेंज होती रहती है, ये भी चेंज होती रहती है। तो क्यों ना हम अपने आप को भी चेंज करें अकॉर्डिंग टू। देखिए जैसे मान लीजिए सिलेबस आपका भी चेंज हो रहा है तो आप वैसे पढ़िए, ये आप मत सोचिए जो आप पढ़ रहे हैं कि दस सालों से आप तैयारी कर रहे हैं उसी फ्लो में, तो सोचिए ना आप, आप आपने कुछ ना कुछ तो कमी की होगी ना, तभी तो आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है, कुछ ना कुछ तो कमी की होगी ना। तो अब वो टाइम है, आप जागिए, सबसे पहले आप अपना सिलेबस कंप्लीट करिए। जो भी आप एग्जाम देने जा रहे हो, जो भी आप एग्जाम देने जा रहे हो, सबसे पहले आप अपना सिलेबस कंप्लीट करिए। सिलेबस को दो तीन बार देखिए, जितने टॉपिक हैं उसको देखिए, फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को देखते हुए आप पढ़ाई करिए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को देखते हुए पढ़ाई करिए कि कैसे क्वेश्चन पूछते हैं, कैसे, कैसे क्वेश्चन पूछने का ट्रेंड चला आ रहा है, तो उसी अकॉर्डिंग अपने आप को भी ढाल लीजिए। आपको हर, हर जगह से सीखने को कुछ ना कुछ मिल जाता है, ठीक है। आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए प्राकृतिक वनस्पति में, में वे पौधे सम्मिलित किए जाते हैं जो मानव की प्रत्यक्ष अथवा परोक्ष सहायता के बिना उगते हैं और अपने आकार, संरचना तथा अपनी आवश्यकता को प्राकृतिक पर्यावरण के अनुसार ढाल लेते हैं। यानी कि जैसा उनका माहौल रहता है वहीं के अकॉर्डिंग अपने आप को वो चेंज कर लेते हैं, ढाल लेते हैं। अब देखिए जो वन है हमारे, वो वो किन किन तत्वों पर निर्भर करते हैं, आइए हम लोग देखते हैं। देखिए एक वन है हमारा, देख रहे हैं आप, वर्षा पर निर्भर करते हैं, लेकिन जो हमारा मोस्टली भारत में देखने को यही मिलेगा, जो भारत में जो आपको देखने को यही मिलेगा, जो वन होते हैं ये वर्षा का अनुसरण करते हैं। यानी आप देखते होंगे कि जहाँ पर वर्षा ज़्यादा होगा, जहाँ पर वर्षा ज़्यादा होगा वहाँ पर जो वन होंगे, उनका, उनका जो वन होंगे वहाँ पर अधिक वन पाए जाएंगे, अधिक सघन पाए जाएंगे, पत्तियाँ चौड़ी होंगी, कहने का मतलब है तो हमारे जो भारत में अधिकांश जो वन होते हैं वो वर्षा का अनुसरण करते हैं। फिर इसके बाद आप देखिए तापमान देखिए, आर्द्रता देखिए कि कैसा हमारा मौसम है, मौसम है या ये कैसा हमारा वहाँ का, वहाँ की ह्यूमिडिटी है। आप ऐसे देखिए आर्द्रता, वहाँ की मिट्टी कैसी है, मिट्टी के अकॉर्डिंग भी बहुत इफेक्ट पड़ता है। जब मैंने आपको मिट्टी पढ़ाई थी तो मैंने बताया था इस मिट्टी में आप ये फसल उगा सकते हैं, जैसे काली मिट्टी में आप कपास की फसल उगा सकते हैं। देख रहे हैं आप बांगर और खांग, बांगर और खादर की अगर हम बात करें तो खादर में खाने वाली चीज़ यानी कि ये, ये उपजाऊ मिट्टी होती है, खादर, खादर जो मिट्टी होती है ये उपजाऊ मिट्टी होती है, इसमें हम लोग गेहूँ चावल ये सब उगा सकते हैं। और क्या इस पर इफेक्ट करता है वन में, भूगर्भिक संरचना भी इफेक्ट पड़ता है, और समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है ये भी सब हम वन पे इफेक्ट करते हैं। ये सब देख लीजिए। देखिए क्या होता है, एक बार क्वेश्चन पूछा गया था जो वन होते हैं यानी पेड़ पौधे होते हैं वो किन किन तत्वों पर निर्भर करते हैं, तो आप क्या बताएंगे, वर्षा, तापमान, आर्द्रता, मृदा, भूगर्भिक संरचना और समुद्र तल से ऊंचाई, ये सब तत्वों पर वन निर्भर करते हैं। अब आइए हम देखेंगे वनों का वर्गीकरण। ये देखिए, फिर मैं आपको मैप्स के थ्रू एक बार दिखा दूंगी। देखिए क्या है, देखिए सबसे पहले हम ये पढ़ेंगे उष्णकटिबंधीय सदाबहार एवं अर्ध सदाबहार वन। देखिए ये वहाँ पाए जाते हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा बारिश होती है, सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। देखिए हर एक चैप्टर किसी न किसी में आगे जाके लिंक करता है। मतलब कहने का मतलब ये है कि अगर आपने पहले से पढ़ लिया है, मैंने अगर आपको वर्षा पढ़ा दिया है तो आपको बहुत ही आसानी होगी वन का, वनों को पढ़ने के लिए, उनको समझने के लिए। तो बताइए उष्णकटिबंधीय सदाबहार एवं अर्ध सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं? वहाँ पाए जाते हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा वर्षा होती है, वहीं पर ही पाए जाते हैं। नेक्स्ट आइए उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, सबसे ज़्यादा ये हमारे भारत में यही पाए जाते हैं। फिर आइए उष्णकटिबंधीय कटीले वन, ये वहीं पाए जाते हैं जहाँ पे, जहाँ पे वर्षा कम होती है, जैसे राजस्थान एरिया हो गया ये सब। विलंचली व अनूप वन, पर्वतीय वन, आपको नाम से ही पता चल पा रहा होगा कि ये पर्वत में पाए जाते हैं। जो पर्वत में जो वन होते हैं उनको पर्वतीय वन कहते हैं। अब आइए मैं आपको आ, मैप के थ्रू दिखा दे रही हूँ। देखिए आप, ये आपको मैंने बताया था, यहाँ पे पाकिस्तान है, यहाँ पे चाइना और तिब्बत है, ये हमारा भूटान है, ये नेपाल है, यहाँ पे बांग्लादेश है, यहाँ नीचे श्रीलंका है, यहाँ पे आप देखिए ये लक्षद्वीप है, ये लक्षद्वीप इंडिया के, यहाँ पे ये हमारा लक्षद्वीप है, यहाँ पे हमारा क्या है मालदीव है, यहाँ पे हमारा म्यांमार है, यहाँ पे मालदीव है, यहाँ पे हमारा क्या है म्यांमार है, ठीक है। ये इसकी नेबरिंग कंट्रीज की अगर हम बात करें तो देखिए क्या है, और यहाँ पे अफगानिस्तान है, आप याद रखिएगा। देखिए क्या है, ये आप देख रहे हैं, ये हमारे कौन से वन हुए, ये जो वन है डॉट डॉट वन, ये आप देख रहे हैं, ये सब ये हमारे कहाँ पे आते हैं, आप देखिए, आप खुद थोड़ा से कॉमन सेंस लगाइए तो आप खुद जानेंगे, ये हमारे पर्वतीय वन आएंगे, यानी कि हिली एरियाज में आएंगे। जो हिली एरियाज में आएंगे उनको पर्वतीय वन कहते हैं। तो कौन से वन है, पर्वतीय वन है। और आप देख रहे हैं ये जो ऐसे हैं लाइन, इस वनों को क्या कहते हैं, ये जो ऐसे लाइन है इसको क्या बोलेंगे, यहाँ पे देख रहे हैं आप राजस्थान एरिया है, ये ये वाले हो गए और यहाँ पे हो गए, ये महाराष्ट्र का विदर्भ क्षेत्र इसको बोलते हैं, महाराष्ट्र कर्नाटक ये सब का विदर्भ क्षेत्र बोलते हैं। तो यहाँ पे जो वन बन, बनते हैं उनको बोलते हैं हम लोग क्या बोलते हैं, आप देख रहे हैं सिंपल उष्णकटिबंधीय कटीले वन, क्या बोलते हैं, उष्णकटिबंधीय कटीले वन पाए जाते हैं। और जो आप देख रहे हैं वेलंचली व अनूप वन, तो ये कहाँ है, आप देख रहे हैं जो यहाँ पे डार्क है, यहाँ पे डार्क है, यहाँ पे डार्क है, यहाँ पे डार्क है, तो यहाँ पे कौन से पाए जाएंगे, वेलंचली व अनूप वन पाए जाएंगे। अब नेक्स्ट देखिए जो सबसे ज़्यादा पाया जाता है हमारे भारत में, आप ये देख रहे हैं कौन सी, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन आप देख रहे हैं कि ये पूरा नॉर्थ इंडियन और प्लस साउथ इंडियन में भी कुछ रीजन में ये, ये आ, आता है। तो आप देख रहे हैं ये कौन से हैं, पर्णपाती वन। अब आइए हम लोग देखते हैं उष्णकटिबंधीय सदाबहार एवं अर्ध सदाबहार वन। ये आप देख रहे हैं ये जो है हमारा वेस्टर्न घाट है, ये सब जो आता है ये वेस्टर्न घाट का क्षेत्रफल। ये यहाँ पे आप देख रहे हैं ये, ये भी हमारा कुछ रीजन में, ये इस साइड जो हमारे कोरोमंडल तट पे आप देख रहे हैं इस पे रीजन पे, और ये हमारा पूरा नॉर्थ ईस्ट में, केवल ऊपर को छोड़ करके नॉर्थ ईस्ट में, और यहाँ पे भी आप देख रहे हैं ये सब हमारा क्या पाया जाता है, उष्णकटिबंधीय सदाबहार और एवं अर्ध सदाबहार वन पाए जाते हैं।
आप ध्यान में रखिएगा। अब नेक्स्ट आइए हम कुछ पॉइंट है, देखिए कुछ पॉइंट है, आइए देखते हैं क्या है। उष्णकटिबंधीय वन अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं, अभी हम लोगों ने बताया था, जबकि उष्णकटिबंधीय अर्ध सदाबहार वन पाए जाते हैं। देखिए अर्ध सदाबहार वन कहाँ पाए जाएंगे? देखिए उष्णकटिबंधीय वन अधिक वर्षा में पाए जाते हैं, लेकिन जो अर्ध मतलब आधा यानी कि उससे कम पाए जाएंगे ना, जो उष्णकटिबंधीय जो वन होंगे उससे कम पाए जाएंगे ना अर्ध सदाबहार वन, तो ये अपेक्षाकृत अपेक्षाकृत कम वर्षा वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं। आप लोग ध्यान दीजिएगा। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन है, ये सदाबहार वन और उसमें क्या होते हैं, अर्ध सदाबहार वन मतलब उसमें सदाबहार वन भी होते हैं और अर्ध पर्णपाती वनों का मिश्रित रूप है। यानी कहने का मतलब ये है कि उष्णकटिबंधीय अर्ध सदाबहार मतलब आधा आधा इसमें सदाबहार है और आधा इसमें क्या है, पर्णपाती वनों का मिश्रण है, ऐसे आप समझ सकते हैं। नेक्स्ट देखिए साइडर, होलक तथा कैल प्रजातियों के वृक्ष पाए जाते हैं उष्णकटिबंधीय सदाबहार अर्ध सदाबहार वन में। जो होलक होलक कैल प्रजातियों के जो वृक्ष होते हैं कहाँ पाए जाते हैं, उष्णकटिबंधीय अर्ध सदाबहार वन में पाए जाते हैं, ये आप ध्यान रखिएगा। अब नेक्स्ट आइए हम सबसे पहले क्या पढ़ेंगे, उष्णकटिबंधीय सदाबहार एवं अर्ध सदाबहार वन। क्या पढ़ेंगे, उष्णकटिबंधीय सदाबहार एवं अर्ध सदाबहार वन। आइए हम लोग देखते हैं। देखिए सबसे पहले हम देखेंगे कि इनकी जो प्रकृति है, ये प्रकृति है क्या है इनका प्रकृति, ये अधिक सघन, अधिक सघन तथा ऊंचे वन होते हैं। जो सदाबहार वन होते हैं, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन होते हैं, इनकी जो प्रकृति होती है अधिक सघन तथा ऊंचे वन होती है। और देखिए इनका जो तापमान भी हमारा कितना रहता है, 22 डिग्री सेल्सियस से अधिक इसमें टेम्परेचर भी रहता है। और देखिए मैंने आपको ये भी बताया था कि उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहाँ पाए जाएंगे, जहाँ पे औसत वार्षिक वर्षा ज़्यादा होगी, तो कितनी होती है, 200 सेंटीमीटर से अधिक होती है। अभी मैंने आपको वो लोकेशन बताई थी कि, बताई थी कि 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा कहाँ कहाँ होती है, हमने आपको बताया था। आइए एक बार और बताते हैं। असम, केरल, पश्चिम बंगाल, मेघालय, त्रिपुरा, मणिपुर, मिजोरम, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह, पश्चिमी तटीय मैदान आदि। यानी कहने का मतलब ये है कि उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं कि जहाँ पे इसका जो वार्षिक औसत वार्षिक वर्षा 200 सेंटीमीटर मीटर से अधिक होते हैं, वहीं ये वन पाए जाते हैं। तो मैंने आपको बताया था जब मैं आपको मानसून चैप्टर पढ़ा रही थी, यानी जलवायु चैप्टर पढ़ा रही थी, तो मैंने आपको बताया था कि जो केरल, केरल है यानी कि पश्चिमी घाट है, वहाँ पे जो है वहाँ पे भी 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा पाई जाती है और नॉर्थ ईस्ट रीजन में भी 200 सेंटीमीटर से भी अधिक वर्षा पाई जाती है, अधिक वर्षा उसमें होती है। देखिए एक बार मैं आपको दिखा दे रही हूँ, ये आप देख रहे हैं, ये एरिया ये पूरा देख रहे हैं, ये देख रहे हैं, और ये पश्चिम बंगाल, ये सब जो आते हैं, ये पूरा नॉर्थ ईस्ट का एरिया है, केवल एक को छोड़ करके नॉर्थ ईस्ट का एरिया है, आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो देखिए मैंने कहा मैप के आप एक दो बार देख लेंगे ना, इसको बस निहार बस लीजिएगा आप इसको, तो आपको वनों की स्थिति के बारे में पता चल जाएगा। और वहाँ पे अगर क्वेश्चन आ गया ना तो आप गेस कर ले जाएंगे, इसलिए आप परेशान मत होइए कि आपको अभी आपको याद नहीं हो रहा है, तो आप परेशान मत होइए, चुपचाप आप पढ़ते रहिए। ओके, अब आइए हम लोग देखते हैं और भी। और इसकी देखिए सापेक्षिक आर्द्रता की अगर हम बात करें तो जिसमें आर्द्रता होनी चाहिए कितनी होनी चाहिए, 70% से अधिक आर्द्रता होना चाहिए। मुख्य वृक्ष इसमें कौन कौन से उगते हैं, आइए देखते हैं।
उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कौन कौन से? सिनकोना। ये क्वेश्चन बनते हैं, ये क्वेश्चन आपको दे दिया जाएगा चार ऑप्शन, और पूछ लिया जाएगा कि बताइए इनमें से उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कौन से नहीं हैं। ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं। तो आप देखिए, आप थोड़ा सा ध्यान लगाइए कि केरल में क्या क्या पाए जाते हैं, आप ऐसे ध्यान लगाइए। केरल में रबड़ के लिए भी फेमस है, रबड़ है, नारियल है, बांस है, हाँ, और भी देखिए सिनकोना, महोगनी, एबोनी, आबनूश, आयरन वुड, ये सब हमारे कहाँ पाए जाते हैं? वेस्टर्न घाट में। तो भी ऐसे एक आप, आप आइडिया लगा लेंगे, आप लोग ध्यान में रखिएगा। ओके, इसकी अवस्थिति कहाँ है कि अत्यधिक आर्द्र तथा उष्ण भाग में ये, ये उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं, आप लोग ध्यान में रखिएगा। ठीक है, देखिए मैंने कहा है कि मैं आपको पूरा पीडीएफ तो नहीं शेयर कर पा रही हूँ, लेकिन हाँ जो मुझे इंपॉर्टेंट पॉइंट लगेगा उसकी मैं आपको पेज शेयर कर दूंगी। कल तो मैं पॉलिटी का मुझे, अ, प्रेसिडेंट के बारे में सब कुछ मुझे जो बहुत इंपॉर्टेंट लगा तो मैंने उसका पीडीएफ शेयर कर दिया है, बट, अ, अब ऐसा नहीं होगा, बट मुझे जो ही, जो, जो भी मुझे लगेगा कि मुझे आपको शेयर कर देना चाहिए तो मैं आपको वो शेयर कर दूंगी, आप लोग परेशान मत होइए। ओके, आइए देखते हैं। इन व-, वनों को उष्णकटिबंधीय वर्षा वन भी कहते हैं। ये घने वन भूमध्य रेखा एवं उष्णकटिबंध के पास पाए जाते हैं। ये वन भारत के अत्यधिक आर्द्र तथा उष्ण भागों में मिलते हैं। यानी कहने का मतलब ये है तो ये वन कहाँ पे पाए जाते हैं? मोस्टली ये घने वन होते हैं, बहुत सघन होते हैं, घने वन होते हैं, घने वन होते हैं, बहुत सघन होते हैं। यानी इतना सघन होते हैं कि इस, इस वन में सन की रोशनी नहीं पहुँच सकती जमीन, जमीन पर। सन की जो रोशनी है वो भी ज़मीन पर नहीं पहुँच सकती, इतने ये घने होते हैं। और वहाँ का जो, अ, ए, वो मौसम होता है अत्यधिक इसमें ह्यूमिडिटी होती है। क्या होती है इसमें? आर्द्रता होती है। और ये कहाँ मिलते हैं? उष्ण भागों में ये मिलते हैं। और ये देख रहे हैं, देखिए मैंने आपको बताया था, बताया था कि बारिश सबसे ज़्यादा वहीं होगी, यानी भूमध्य रेखा के आसपास ही सबसे ज़्यादा बारिश होगी, भूमध्य रेखा के आसपास ही सबसे ज़्यादा बारिश होगी। देखिए मानिए ये आपका ग्लोब है, यहाँ पे क्या है? इक्वेटर है, क्या है? विषुवत रेखा है, क्या है ये हमारा विषुवत रेखा है। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये हमारा कर्क रेखा है, यहाँ पे आप देख रहे हैं ये हमारा मकर रेखा है, क्या है? मकर रेखा है। तो मैं जो इंडिया है हमारा, आप देख रहे हैं इंडिया हमारा कहाँ है? इंडिया की जो स्थिति है ये इंडिया कर्क रेखा को, अ, जो है उसको बीचों बीच काटती है, तो ये यहाँ से गया है। ठीक है, तो आप देख रहे हैं कि जो हमारा, अ, बारिश वही ज़्यादा होगा कि जहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ विषुवत रेखा यानी कि हमारा है, यहीं पे हमारा स-, अ, सूर्य की रोशनी यानी कि सन के जो है सन का टेम्परेचर है यहीं पे हमेशा साल भर पड़ती रहती है, तो यहाँ का टेम्परेचर ज़्यादा होगा, तो जहाँ टेम्परेचर भी ज़्यादा होगा तो वहीं पे हमारा क्या होगा, बारिश भी ज़्यादा होगा। ठीक है, समझ गए आप कि यहाँ पे बारिश यहाँ पे क्यों पाए जाते हैं, क्योंकि जहाँ पे यहाँ इक्वेटर, इक्वेटर के पास हमारा क्या होता है, जहाँ पे ताप-, तापमान ज़्यादा रहता है तो वहाँ पे बारिश भी ज़्यादा होती है। ओके, तो इसीलिए क्या है, ये वन भूमध्य रेखा एवं उष्णकटिबंध के पास पाए जाते हैं, इसीलिए। ओके, अब आइए हम लोग देखते हैं नेक्स्ट, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती अथवा मानसूनी वन। क्या है? उष्णकटिबंधीय पर्णपाती अथवा मानसूनी वन सबसे ज़्यादा ये भारत में यही पाए जाते हैं, सबसे ज़्यादा भारत में ये वहीं पाए जाते हैं। आप देखते होंगे ये अपने, अपने आप को बचाने के लिए, यानी कि पा-, पौधे से पानी ना जाए तो वो पत-, क्योंकि जो पौधे से पानी कि-, किसके थ्रू जाता है, पत्तियों के थ्रू जाता है। ये हमारे प्लांट है तो पत्तियां होती हैं उसी के द्वारा, आ, ट्रांसपोर्टेशन की क्रिया होती है ना, तो उसी के द्वारा ये अपना क्या करते हैं, पानी, आ, पानी देते हैं इन्वायरमेंट को। तो क्या होता है, जब मौसम बहुत शुष्क हो जाता है, आप देखते होंगे, आप, आप भी अगर निकलते होंगे तो आपको भी बहुत मौसम ड्राई लगता होगा, शुष्क लगता होगा। तो उस समय ये क्या करते हैं, अपने आप को बचाने के लिए, ये अपने आप को बचाने के लिए पत्तियाँ को, पत्तियाँ को क्या कर देते हैं, त्याग देते हैं, पत्तियाँ को, पत्तियाँ को निकाल देते हैं, पत्तियों को गिरा देते हैं। क्यों, क्यों गिरा देते हैं? क्योंकि आप देख रहे हैं कि इन्वायरमेंट में आसपास हमारी क्या है, नमी की मात्रा कम है, नमी की मात्रा, नमी की मात्रा कम है और क्या है इसमें ड्राइनेस यानी सूखापन ज़्यादा है, यानी शुष्क मौसम ज़्यादा है। इस वजह से ये जो अपनी पत्तियां होती हैं, ये पत्तियां होती हैं, ये अपनी गिरा देते हैं। क्यों गिरा देते हैं? क्योंकि पत्तियां अगर रहेंगी तो ये ट्रांसपोर्टेशन की क्रिया करती रहेंगी। ट्रांसपोर्टेशन क्रिया वो होती है कि जो पौधे होते हैं इसलिए की जाती है। मान लीजिए ये लीफ है, लीफ है, लीफ है, तो यहाँ पे अब छिद्र पाया जाते हैं स्टोमेटा, तो इसके थ्रू क्या होते हैं, पानी बाहर निकलते हैं। एक्सेस वाटर निकालने के लिए ये भी अपना क्या करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन की क्रिया कर देते हैं, यानी बोलते हैं वाष्पोत्सर्जन बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। तो इसकी ये क्रिया करते हैं। तो ये सब करने से इनके जो एक्सेस पानी, यानी कि अगर पौधे में ज़्यादा पानी है तो ये इन्वायरमेंट में, में निकाल देते हैं, इन्वायरमेंट को दे देते हैं, कहने का मतलब ये है। लेकिन जब इन्वायरमेंट ही सूखा है तो ये अपने आप को बचाने के लिए पत्तियां को गिरा देते हैं, ताकि जब ना ना पत्तियां रहेंगे तो ना तो ट्रांसपोर्टेशन की क्रिया होगी, तो ना ही ये ज़्यादा पानी निकाल पाएंगे, ये अपने आप को बचा लेंगे। आइए देखते हैं, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन मानसूनी वन होते हैं। ये वन भारत में बहुतायत में पाए जाते हैं। जल संरक्षित रखने के लिए, वही कि अपने आप को बचाने के लिए या अपने आप अपने जो वृक्ष में पानी को रखने के लिए, मतलब अपने आप को बचाने के लिए और या तो अपने आप को जल संरक्षित रखने के लिए ये शुष्क मौसम में यहाँ के वृक्ष पत्तियाँ गिरा देते हैं। क्या कर देते हैं, सूखे मौसम में यहाँ के वृक्ष पत्तियों को गिरा देते हैं। अब आइए हम लोग कुछ विशिष्ट तथ्य देखते हैं। देखिए, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती या मानसूनी वन क्यों बोलते हैं इनको, क्यों इनको जो है मानसून पर डिपेंड होते हैं, ठीक है, मानसूनी वन बोलते हैं। और उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन क्यों बोलते हैं, पर्णपाती मतलब क्या करते हैं, ये अपनी पत्तियां गिरा देती हैं। आइए कुछ देखते हैं। इनका जो विभाजन हुआ है जल की उपलब्धता के आधार पर, यानी कि जल की कितना है उसके आधार पर इनका विभाजन दो तरीके से हुआ है। एक कौन से हुए हैं, एक है उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन, क्या हुआ एक उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन, दूसरा हुआ है उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन। देखिए आर्द्र पर्णपाती वन और क्या है डिवीजन दूसरा शुष्क पर्णपाती वन। देखिए शुष्क पर्णपाती वन में क्या आते हैं, इसमें जो औसत वार्षिक वर्षा होती है सत्तर से सत्तर से सौ सेंटीमीटर के बीच में होती है। कितना होती है, सत्तर से सौ सेंटीमीटर के बीच में जो वर्षा होती है इसको क्या बोलते हैं, उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन। लेकिन अगर हम बात करें उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन की, तो इसमें जो औसत वार्षिक वर्षा होती है सौ सेंटीमीटर से लेकर के दो सौ सेंटीमीटर तक होती है, उसको क्या बोलते हैं, उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन। देखिए अगर इसकी अगर हम बात करें तो इसमें कौन कौन से आ जाएंगे, सागौन आ जाएंगे, शीशम आ जाएंगे, महुआ आ जाएंगे, महुआ आपने सुना होगा, महुआ, आंवला, आंवला, कुसुम, चंदन, ये सब किसमें आ जाएंगे, उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन में। अगर हम इसमें इसकी बात करें उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन की, तो इसमें कौन कौन से वन आ जाएंगे, पलास, पीपल, पलास, पीपल, नीम, साल, ठीक है, ये सब आ जाएंगे शुष्क पर्णपाती वन में, क्योंकि इसमें जो वर्षा होती है मैक्सिमम औसत औसत सात सत्तर से सौ सेंटीमीटर के बीच में होती है। अब आइए हम लोग एक एक करके एक एक बारे में डिटेल से देखते हैं।
अब आइए डिटेल में देखते हैं। देखिए आप क्या है, उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन की अगर हम बात करें तो हमने अभी बताया था कि इसमें औसत वार्षिक वर्षा होती है 100 से 200 सेंटीमीटर के बीच में। इसमें कौन कौन से वृक्ष हैं देखते हैं, सागौन, शीशम, महुआ, आंवला, कुसुम, चंदन आदि। देखिए वृक्ष के बारे में क्वेश्चन बन जाते हैं, इसलिए थोड़ा आप ध्यान में रखिए कौन कौन से हैं, सागौन, शीशम, महुआ, आंवला, चंदन, कुसुम आदि। अब इनका विस्तार कहाँ है, उत्तर पूर्वी राज्यों, उत्तर पूर्वी राज्यों में, हिमालय के गिरिपदी क्षेत्रों में, यानी कि हिमालय के तराई रीजन में, पश्चिमी घाट के पूर्वी ढाल पे, पश्चिमी घाट के जो पूर्वी ढाल पे है, और उड़ीसा आदि में कौन से वन पाए जाते हैं, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन पाए जाते हैं। आप लोग ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आइए हम लोग देखते हैं उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन की अगर हम बात करें, अभी हमने बताया था इसमें वार्षिक वर्षा जो होती है 70 से 100 सेंटीमीटर के बीच में होती है। इसमें कौन कौन से वृक्ष हैं आइए देखते हैं, अक्सर उड, तेंदु, पलास, पीपल, नीम, साल आदि। देखिए एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि तेंदु, तेंदु, तेंदु किस वन में पाए जाते हैं, यानी कि किस प्रकार का वन है, तो आप क्या बताएंगे, उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन है। इसका जो विस्तार कहाँ है देखिए, भारत के प्रायद्वीपीय पठार के अधिक वर्षा वाले क्षेत्र, उत्तर प्रदेश एवं बिहार के मैदानी भागों में पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं, भारत के प्रायद्वीपीय पठार के अधिकांश वर्षा, जो भी वर्षा वाले जो क्षेत्र होते हैं वहाँ भी, और उत्तर प्रदेश एवं बिहार के मैदानी भागों में जो पाए जाते हैं वो कौन से पाए जाते हैं, उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन पाए जाते हैं। आप लोग ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट देखिए क्या है, देखिए मैं अभी आप-, आपको एक बार फिर से दिखा दूंगी मैप के थ्रू, इसलिए आप परेशान मत होइए कि आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि मैंने बताया कुछ चीज़ आपको रटनी पड़ेगी, याद करनी पड़ेगी, समझनी पड़ेगी। अब देखिए नेक्स्ट क्या देखिए, उष्णकटिबंधीय कटीले वन। देखिए कटीले वन, देखिए मैंने आपको बताया जो पत्तियां होती हैं ये अपने आप को किसमें चेंज कर लेती है, कांटों में चेंज कर लेती हैं। क्यों चेंज कर लेती हैं, क्योंकि मैंने बताया था पत्तियों में क्या पाए जाते हैं, लीव्स में क्या पाए जाते हैं, स्टोमेटा होते हैं, आपको जो दिखाई नहीं देते। इसके थ्रू जो ये, अ, प्लांट में पानी होता है, ये वाटर होते हैं, ये इन्वायरमेंट में, में निकाल देते हैं, इन्वायरमेंट को दे देते हैं, आप ऐसा कह सकते हैं। तो ये क्या होते हैं, वहाँ पे ऑलरेडी पानी की कमी है, वहाँ पे ऑलरेडी राजस्थान की अगर हम बात करें तो वहाँ पे जो एरिया है वहाँ पे भी हम देख रहे हैं राजस्थान, गुजरात और, और भी हम देख रहे हैं मध्य प्रदेश का और महाराष्ट्र का विदर्भ क्षेत्र, तो ये सब जो है हमारा इस पर क्या हो जाएगा, यहाँ पे ऑलरेडी पानी की कमी है, तो अगर ये अपना पानी निकाल देंगे तो ये शुष्क हो जाएंगे, पौधे हो जाएंगे, सूखे हो जाएंगे, तो ये ज़्यादा देर तक हरे भरे नहीं रह पाएंगे। इसलिए जिंदा रहने के लिए क्या कर देते हैं, ये अपने आप को उसी अकॉर्डिंग ढाल लेते हैं, यानी कि ये अपनी जो पत्तियाँ होती हैं उसको का-, कांटे में चेंज हो जाता है। जैसे नागफनी कांटा में देखा होगा, वो उसकी लीव्स हैं, जो नागफनी कांटा है वो कांटा नहीं वो लीव्स है। क्यों है, क्योंकि वहाँ पे वो चेंज कर लिए हैं। और देखिए इसमें क्या है, इसमें जो, अ, वन, इसमें जो वर्षा होती है 70 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा होती है। 70 सेंटीमीटर से जब वर्षा कम होती है तो उसको क्या बोलते हैं, उष्णकटिबंधीय कंटीले वन होते हैं। यानी कि इसमें, इसमें क्या आ जाएगा, कटीले वन, झाड़ियाँ, घास छोटे, ये सब आएंगे। आइए हम लोग देखते हैं। देखिए क्या है, ये वन भारत के उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ वर्षा 70 सेंटीमीटर से कम होती है। इन वनों में प्राकृतिक वनस्पति के रूप में कटीले वन, झाड़ियाँ एवं कई प्रकार की घासें पाई जाती है। क्या क्या पाई जाती है, कटीले वन, झाड़ियाँ एवं कई प्रकार की घासें पाई जाती है। अब आइए हम देखते हैं इसके बारे में डिटेल से। इसकी जो वा-, वार्षिक वर्षा होती है 70 सेंटीमीटर से भी कम होती है, अभी हम लोगों ने देखा था। इसका इसमें कौन कौन से वृक्ष आएंगे आइए देखते हैं। अकेसिया, खजूर या पाम, यूफोर्बिया, बबूल, बेर, नागफनी आदि, ये सब पाए जाते हैं कहाँ पे, उष्णकटिबंधीय कटीले वन में ये पाए जाते हैं। इसका जो विस्तार है दक्षिण पश्चिम पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के अर्धशुष्क क्षेत्रों में ये सब पाए जाते हैं, आप लोग ध्यान में रखिएगा। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं विलंचली व अनूप वन। क्या है? विलंचली व अनूप वन। आइए देखते हैं विलंचली व अनूप वन। देखिए ये जो वन होते हैं सबसे ज़्यादा कहाँ पाए जाते हैं? आर्द्र भूमि क्षेत्र में। कहाँ पाए जाते हैं? आर्द्र भूमि क्षेत्र में और डेल्टाई क्षेत्र में और समुद्र तटीय क्षेत्रों में ये सब पाए जाते हैं। आइए मैं आपको इसकी लोकेशन दिखा दे रही हूँ। ये देखिए आप कहाँ पे, ये आप देख रहे हैं, ये, ये आप देखिए, ये यहाँ पे, यहाँ पे ये जो ब्लैक ब्लैक है वेलंचली व अनूप वन है। ये सब हमारे कहाँ हैं? ये हमारे कहाँ पे है? ये सब हमारे कौन से वन है? वेलंचली व अनूप वन है। तो ये क्या कहेंगे, ये हमारे कहाँ पे हैं? ये वहीं पे मिलेंगे हमारे आर्द्रभूमि क्षेत्रों और ये सब डेल्टाई क्षेत्र है ना। यहाँ पे जब मैं आपको नदी उसे पढ़ा रही थी मानसून चैप्टर बताया था ना, डेल्टाई क्षेत्र, ये, ये डेल्टाई क्षेत्र है, ये हम और भी हमारे क्या है कोस्टल रीजन है, तो ये सब हमारे पाए जाते हैं वेलंचली व अनूप वन। सबसे ज़्यादा जो पाए जाते हैं ये हमारे, इनका जो विकास है आर्द्रभूमि क्षेत्र के अंतर्गत आता है। जो वेलंचली व अनूप वन है, अनूप वन है, सबसे ज़्यादा इनका जो विकास है हमारा कहाँ पाए जाते हैं? आर्द्रभूमि क्षेत्र के अंतर्गत पाए जाते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, अब हम देखेंगे कि आर्द्रभूमि क्षेत्र कौन कौन से हैं। आइए देखते हैं। देखिए आप ये कहाँ पे है, गंगा के मैदानी भाग में स्थित ताजे जल की दलदली क्षेत्र, इसका क्षेत्र है आर्द्रभूमि क्षेत्र होगा, दलदली क्षेत्र यानी कि गंगा के मैदानी भाग में स्थित ताजे जल के दलदली क्षेत्र है, वो किसका है? आर्द्रभूमि क्षेत्र है। अब नेक्स्ट देखिए, ब्रह्मपुत्र घाटी में बाढ़ के मैदान तथा उत्तर पूर्वी भारत और हिमालय गिरिपाद के क्षेत्र में स्थित दलदली व अनूप क्षेत्र यहाँ भी आपको देखने को मिल जाएंगे। भारत के पूर्वी तट पर डेल्टाई आर्द्रभूमि व लैगून यानी कि चिल्का झील के आसपास आपको देखने को लिए ये वन मिल जाएंगे। नेक्स्ट देखिए, दक्षिण में दक्कन पठार के जलाशय और पश-, दक्षिण पश्चिम तटीय क्षेत्र की लैगून व अन्य भूमि भी आपको भी देखने को मिल जाएंगे। एक और देखिए, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह के मैंग्रोव वन व अन्य आर्द्रभूमियां यहाँ भी पाई जाती हैं। नेक्स्ट देखिए, गुजरात, राजस्थान एवं कच्छ के लवणीय जलभूमि भी आप में भी आपको ये देखने को मिल जाएगा। जम्मू एवं कश्मीर तथा लद्दाख की पर्वतीय झीलें व नदियां में भी आपको देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट देखिए, गुजरात के पूर्व से राजस्थान एवं मध्य प्रदेश, गुजरात गुजरात के पूर्व से, से राजस्थान एवं मध्य प्रदेश के जो क्षेत्र यहाँ भी आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो ये जो है ये क्या है, वेलंचली व अनूप वन है। अब आइए हम लोग देखते हैं मैंग्रोव वन। देखिए इससे ज़्यादा क्वेश्चन बनते नहीं है, बट आप इतना थोड़ा ध्यान में रखिए, जो वेलंचली व अनूप वन है ये मोस्टली आर्द्रभूमि वाले क्षेत्र में इनका विकास होता है, आप ऐसे ध्यान में रखिए। अब आइए देखते हैं मैंग्रोव वन। देखिए मैंग्रोव वन क्यों लगाया जाता है, ये मैंग्रोव वन भारत सरकार अब क्यों बचाना चाहती है और क्यों लगाने का प्रयास कर रही है, कभी आपने सोचा है? बताइए। हाँ, क्यों लगाने का प्रयास कर रहे हैं? क्योंकि आप जान रहे हैं कि जो मैंग्रोव वन होते हैं ये, ये हमारी रक्षा करते हैं किससे? सुनामी से बच, सुनामी से रक्षा करते हैं और किससे रक्षा करते हैं? चक्रवात से ये, ये कोस्टल एरियाज की रक्षा करते हैं। तो इसलिए भारत सरकार भी चाहते हैं कि मैंग्रोव वन ज़्यादा से ज़्यादा लगाएं। और क्या करते हैं ये जलीय जीव जंतु के लिए प्रारंभिक नर्सरी का भी काम करते हैं। जो जलीय जीव जंतु होते हैं वो उसके लिए प्रारंभिक नर्सरी का भी काम करते हैं। इसीलिए मैंग्रोव वन को भारत सरकार चाह रही है, यही चाह रही गवर्नमेंट कि ज़्यादा से ज़्यादा कोस्टल एरिया में लगाएं। सबसे ज़्यादा कहाँ पाए जाते हैं? कोस्टल एरियाज में।
ये एक प्रकार की वनस्पति होती है। ये पौधे की जड़ जो होती हैं ये जल में डूबे रहती हैं। क्या इनकी विशेषता है? ये एक प्रकार की वनस्पति होती है, पौधे की जड़ों का जल में डूबे रहना इनका, इनकी विशेषता है। मैंग्रोव वनस्पति लवणी, दलदली, ज्वारी क्रीक, पंक मैदानों तथा ज्वार नदमुख के तटीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं? जहाँ दलदली हो, जहाँ लवणी दलदली हो, मैंग्रोव वनस्पति हो, ज्वारी क्रीक हो, पंक यानी कीचड़ मैदान हो, ये और ये सब वहाँ पे पाए जाते हैं। इनका जो विस्तार आप देखिए, पश्चिम बंगाल के सुंदरबन डेल्टा क्षेत्र, आप जानते हैं कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा मात्रा में मैंग्रोव वन ग्रो होते हैं, एवं अंडमान निकोबार द्वीप समूह में भी में इसका विस्तार है। और अन्य विस्तार आप देखिए कहाँ पे है, महानदी, कृष्णा, कावेरी नदियों के डेल्टाई क्षेत्र में भी ये आपको देखने को मिल जाएगा। कहाँ पे? महानदी, कृष्णा, कावेरी, गोदावरी नदियों के डेल्टाई क्षेत्र में भी आपको ये वन देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट देखिए, सुंदरवन में सुंदरी वृक्ष की उपलब्धता, बहुलता है या उपलब्धता है। देखिए एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि सुंदरी वन कहाँ पाए जाते हैं, तो आप क्या बताएंगे? जो सुंदरी वन है या सुंदरी वृक्ष है जो पाए जाएंगे ये सुंदरवन में पाए जाएंगे, आप ऐसे ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आइए हम लोग देखते हैं पर्वत, पर्वतीय वन। देखिए पर्वतीय वन कहाँ पाए जाते हैं कि हिली एरिया में पाए जाते हैं। यानी कहने का मतलब ये है ये ऊंचाई में पाए जाते हैं, जिनकी जो हाइट होती है, जो हाइट होती है बहुत ज़्यादा ऊंचाई होती है। और वहाँ का जहाँ देखिए जैसे जैसे हाइट इंक्रीज होगी वैसे वैसे टेम्परेचर भी तो कम होगा। बताइए अगर आप ऊंचाई पे जाएंगे या ऊंचाई पे गए होंगे तो वहाँ का जो आपने टेम्परेचर देखा होगा वो भी तो हमारा कम होगा। तो जो इनकी विशेषताएं हैं हमारी ये कहाँ है, ये सबसे ज़्यादा कहाँ पाई जाती हैं? हिली एरिया में, क्योंकि नाम से ही पता चल पा रहा है कि पर्वतों पर उगने वाली है। और पर्वतों पर आप देख रहे हैं कि तापमान जो होता है यानी टेम्परेचर भी होता है वो भी हमारे कम होती है, कमी होती है। आइए देखते हैं हम लोग। पर्वतीय क्षेत्रों में ऊंचाई में वृद्धि के साथ तापमान में आने वाली कमी के साथ साथ प्राकृतिक वनस्पति के वितरण में भी परिवर्तन आता है। आप लोग किसके प्राकृतिक वनस्पति के वितरण में भी तापमान में परिवर्तन आता है। मतलब समझने मतलब ये क्या है कि जैसे ऊंचाई बढ़ता है तो तापमान में कमी तो होती है, तो उसके साथ भी क्या होता है, जो प्राकृतिक वनस्पति होती है उसके वितरण में, मतलब ये यहाँ होगा वृक्ष, ये वहाँ होगा, ऐसे भी परिवर्तन होता है। जैसे आप देख रहे हैं कि आप पर्वतीय उपोष्ण कटिबंधीय वन क्या है, पर्वतीय उपोष्ण कटिबंधीय वन। फिर आप क्या देखेंगे, पर्वतीय शीतोष्ण समशीतोष्ण वन, अल्पाइन वन, उप अल्पाइन वन, ये सब हमारे क्या है, ऊंचाइयों के आधार पर वनों का विभाजन है। सबसे पहले हम अगर बात करेंगे पर्वतीय उपोष्ण कटिबंधीय वनों की विभाजन, देखिए आप क्या इसमें क्या होते हैं, सूक्ष्म सदाबहार वन है, इसमें कौन से वन पाए जाते हैं, पाइन वन पाए जाते हैं, चौड़ी पत्ती वाले इसमें वन होते हैं। क्या है, सदाबहार वन होते हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि इसकी जो ऊंचाई होती है लगभग पंद्रह हजार मीटर की ऊंचाई पर ये वृक्ष पाए जाते हैं। क्या है, पंद्रह हजार के ऊंचाई पर लगभग ये वृक्ष पाए जाते हैं। इनकी जो पत्तियां होती हैं ये चौड़ी होती हैं, आप लोग ध्यान में रखिएगा। इनका विभाजन क्या है, चौड़ी पत्ती वाले, पाइन वन, एक सूक्ष्म सदाबहार वन। अब देखते हैं हम लोग एक एक के बारे में कि कहाँ पाए जाते हैं। आप देख रहे हैं जो चौड़ी पत्ती वाले जो वन होते हैं, जो चौड़ी पत्ती वाले जो वन होते हैं आप देख रहे हैं कहाँ है, पूर्वी हिमालय के प्रमुख वृक्ष। आप देखिए ओक, एल्डर, बर्च, एक बार बर्च पूछा गया तो बर्च कहाँ पाए जाएंगे? पूर्वी हिमालय के प्रमुख वृक्ष कौन से हैं? पूर्वी हिमालय birch, cherry, chestnut, alder, oak, ये सब चौड़ी पत्ती वाले वन हैं। अब नेक्स्ट देखिए, पश्चिमी घाट और शांत घाटी में प्रमुख वन, इसमें भी चौड़ी पत्ती वाले वन होते हैं। कहाँ पे? शांत घाटी और पश्चिमी घाट में पूंसवार, दालचीनी, रोडोडेंड्रॉन, सुगंधित घासें आदि ये सब पाए जाते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे पाइन वन, यानी कि इनका जो विभाजन है तीन हुआ है, चौड़ी पत्ती वाले वन, पाइन वन और सूक्ष्म सदाबहार वन, सूक्ष्म सदाबहार वन। अब अगर हम बात करें पाइन वन, इसके देखिए चीड़, ओक, रोडोडेंड्रॉन यहाँ भी पाए जाएंगे, पाइन आदि ये सब पाए जाते हैं। कहाँ पे? पाइन वाले, पाइन वन। इसका जो विस्तार है आप देखिए कहाँ है, शिवालिक पर्वत के सूक्ष्म ढालों में, पश्चिमी एवं मध्य हिमालय में, खासी, नागा एवं मणिपुर की पहाड़ियों में। अब देखिए नेक्स्ट देखिए, अल्प अल्पाइन वनों का विभाजन क्या है? अल्पाइन वनों का विभाजन अब देखते हैं हम लोग। ये विभाजन हमारा है, एक देखिए नम अल्पाइन वृक्ष, एक है सूक्ष्म अल्पाइन वृक्ष। क्या है? एक नम अल्पाइन वृक्ष, एक सूक्ष्म अल्पाइन वृक्ष। इसका जो नम अल्पाइन वृक्ष है, इसका जो विस्तार है हिमालय में सभी स्थानों के साथ साथ भारत म्यांमार सीमा के निकटवर्ती उच्च पहाड़ियों पर, जिसकी वनस्पति कौन सी? छोटी झाड़ियाँ, काई, एक बार काई पूछा गया तो किसमें आएगा? अल्पाइन में आएगा। काई एवं फन, रोडोडेंड्रॉन यहाँ भी है और बर्च यहाँ भी है। सूक्ष्म अल्पाइन वन में भी क्या आएगा? इसका जो विस्तार है तीन हजार से तीन हजार से उनचास हजार मीटर की ऊंचाई तक ये पाए जाते हैं। इसकी जो वनस्पति है जूनिपर, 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 मधुमालती वनस्पति, विलो आदि ये सब पाए जाते हैं। नेक्स्ट आप देखेंगे उप अल्पाइन वन, उप अल्पाइन वन आप देखिए क्या है प्रमुख जो इसकी वनस्पति है क्या है? पश्चिमी हिमालय की अगर हम बात करें जूनिपर, रोडोडेंड्रॉन, बिलो, फाल, सेब। और जो पूर्वी हिमालय की अगर हम बात करें लाल फर, काला जूनिपर, भोजपत्र, लार्च आदि। इसका जो विस्तार है अगर हम बात करें कहाँ पे, जम्मू एवं कश्मीर से अरुणाचल प्रदेश में इसका विस्तार है। इसकी जो प्राप्ति है उनतीस सौ से पैंतीस सौ मीटर की ऊंचाई पर ये उप अल्पाइन वृक्ष पाए जाते हैं। ये था हमारे क्या है, उप अल्पाइन वृक्ष है। आइए देखते हैं कुछ क्वेश्चन। देखिए सूक्ष्म सदाबहार वन पाए जाते हैं, कहाँ पाए जाते हैं? शिवालिक पर्वत एवं हिमालय की तलहटियों में ये वन पाए जाते हैं। पर्वतीय आर्द्र शीतोष्ण वन पाए जाते हैं, कहाँ पाए जाते हैं? उत्तर भारत के नेपाल के पूर्व एवं अरुणाचल प्रदेश के वर्षा वाले क्षेत्र में ये वन पाए जाते हैं। दक्षिण भारत में पर्वतीय आर्द्र शीतोष्ण वन पाए जाते हैं, कहाँ पाए जाते हैं? नीलगिरी के पहाड़ियाँ एवं केरल के ऊंचाई वाले क्षेत्रों में ये वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट आप देखिए पर्वतीय नम्र शीतोष्ण वन पाए जाते हैं, कहाँ पाए जाते हैं? अभी हमने देखा था पश्चिम हिमालय से पूर्वी हिमालय तक जो होते हैं पर्वतीय नम शीतोष्ण वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट आप देखिए पर्वतीय नम शीतोष्ण वन की प्रमुख वनस्पति कौन कौन से? ओक, भूरे ओक, अखरोट तथा रोडोडेंड्रॉन है। ये क्या है? पर्वतीय नम शीतोष्ण की वनस्पति है। क्या है? वनस्पति है। इनका जो होता है, इनकी जो ऊंचाई होती है लगभग पंद्रह सौ मीटर से पंद्रह सौ मीटर से, से पच्चीस सौ मीटर के जो बीच में जो पाई जाती है इसको पर्वतीय नम शीतोष्ण कहते हैं। अब देखिए पूर्वी हिमालय में अत्यधिक सघन वनस्पति पाई जाती है। क्यों पाई जाती है? क्योंकि अत्यधिक यहाँ पे वर्षा होती है, यानी वर्षा के कारण। चौड़ी पत्ती वाले वृक्ष, फर्न, बांस तथा शंकुधारी वृक्ष पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं? पूर्वी हिमालय में पाए जाते हैं। कौन कौन से? चौड़ी पत्ती वाले वृक्ष, बांस, फर्न और शंकुधारी जो वृक्ष पाए जाते हैं, ये सब पाए जाते हैं कहाँ पे? पूर्वी हिमालय में। नेक्स्ट देखिए, पर्वतीय शुष्क शीतोष्ण वनों के विस्तार क्षेत्र कहाँ है? मुख्यतः लाहौल स्पीति, किन्नौर, सिक्किम एवं हिमालय के अन्य भागों में पर्वतीय शुष्क शीतोष्ण वनों का विस्तार है। आप लोग ध्यान में रखिएगा।
कुछ और क्वेश्चन आइए हम लोग देखते हैं। देखिए क्या है, भोजपत्र वृक्ष मिलता है, किससे मिलता है? हिमालय से भोजपत्र वृक्ष मिलता है। जैसे देखिए, पश्चिमी हिमालय में देवदार के वृक्ष पाए जाते हैं, कहाँ पाए जाते हैं? 1500 मीटर से अधिक ऊंचाई पर पश्चिमी हिमालय में देवदार के वृक्ष पाए जाते हैं। कत्था बनाने हेतु हेतु प्रयोग में लाया जाता है, कौन सा लाया जाता है? खैर की लकड़ी से कत्था बनाया जाता है। ये क्वेश्चन पूछे गए हैं ये सब। जंगल की आग के नाम से जाना जाता है, किसको नाम जाना जाता है? ब्यूटिया मोनोस्पर्मा, ढाक अथवा पलाश को जंगल की आग के नाम से जाना जाता है। उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प घोषित किया गया है, किसको घोषित किया गया है? आप जानते हैं पलाश के फूल को उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प है। सामाजिक वानिकी में प्रयुक्त बहुउद्देशीय वृक्ष का उदाहरण क्या है? खेजरी का वृक्ष क्या है? खेजरी का वृक्ष, इसको और क्या बोलते हैं? मरुस्थल का राजा भी इसको बोलते हैं। नेक्स्ट देखिए, बिरोजा तथा तारपीन का तेल बनाने में प्रयुक्त वनोपज लीसा प्राप्त कहाँ से होता है? चीड़ वृक्ष से, से प्राप्त होता है। देखिए जो प्रश्न है ये सब आए हुए हैं, इसलिए आप ध्यान में रखिएगा। कटहल, गूलर, आर्किड एवं फर्न से, फर्न में से वह पौधा जिसमें फूल नहीं होता क्या है? फर्न। यानी कटहल, गूलर, आर्किड, इसमें से और फर्न में से पूछ रहा है कि किस पौधे में फूल नहीं होता, तो आप क्या बताएंगे? फर्न में फूल नहीं होता है। प्रधानमंत्री द्वारा उत्तरी कोयल नदी पर शिलान्यास किया गया कौन सा बांध है? मंडल बांध परियोजना है। देखिए ये जो हमारा था सीरीज, ये हमारा चल रहा था इंडियन ज्योग्राफी, हमारी सीरीज चल रही थी, आज से ये खत्म होता है। देखिए जो भी टॉपिक मुझे रह गया है, मुझे लगेगा कि इंपॉर्टेंट है, तो मैं आपको वो जब मैं मिसलेनियस टॉपिक पढ़ाऊंगी वो आप जरूर देख के जाइएगा, तो मैं वो सब उसमें कवर कर लूँगी। तो आज से मेरा ये इंडियन ज्योग्राफी समाप्त हो गया। देखिए हो सकता है कि मैं आप सबके लिए एक मैराथन वीडियो लेकर आऊँ, एक मैराथन वीडियो ज्योग्राफी का लेकर आऊँ जिसमें से सात से आठ घंटे रहें, यानी कि दस घंटे के ही अंदर में ही रह सकते हैं, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। तो इससे अब क्या होगा, आपने पढ़ लिया इसको, फिर आप जब एग्जाम होगा तो आप एक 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 दिन में, मतलब दस दस घंटे या आठ आठ घंटे में आप वन पॉइंट फाइव स्पीड में करके आप देख लेंगे ना, तो आपका दोबारा से रिवीजन हो जाएगा। अगर आप लोग कहोगे तो मैं आप जरूर एक मैराथन सेशन लेकर जल्दी ही आऊँगी। ओके फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही करते हैं। मेरा लेक्चर कैसा लगा आप फीडबैक जरूर शेयर करिएगा, और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। Okay friends, thank you.